क्या आप में कुछ बुरी आदतें हैं जिन्हें आप बदलना चाहते हैं? अगर आपका जवाब हाँ है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आप इस दुनिया में अकेले इंसान नहीं हैं जिसके पास कोई बुरी आदतें हों। इस दुनिया में हम सभी लोग किसी न किसी प्रकार की बुरी आदतों से ग्रसित हैं। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं एक बहुत शानदार किताब जिसका नाम है atomic habit. इस किताब के रचयिता हैं james clear. इस किताब में उन्होंने उन सभी बातों और तरीकों के बारे में विस्तृत जानकारी दी है जिसकी मदद से आप अपने जीवन का एक बेहतर वर्जन देख सकते हैं। इस किताब के माध्यम से आप अपनी सभी प्रकार की बुरी आदतों को खत्म कर सकते हैं और अपने जीवन में एक बहुत शानदार परिवर्तन ला सकते हैं। मेरे हिसाब से इस किताब को उन सभी लोगों को पढ़ना और सुनना चाहिए जो लोग खुद को बेहतर बनाना चाहते हैं और एक लंबे समय में एक अच्छी हैबिट को अपने अंदर डेवलप करना चाहते हैं। आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो के अंत में आप इस किताब के विषय में क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं।
किसी भी हैबिट के बनने के चार सिंपल प्रोसेस होते हैं: cues, craving, response and reward. Stage एक, क्यूज यानी सिग्नल जो हमारी ब्रेन के लिए ट्रिगर का काम करता है। स्टेज दो, क्रेविंग, यह आपकी आदतों के पीछे का मोटिवेशन फोर्स है। स्टेज तीन, रिस्पॉन्स, यही आपकी एक्चुअल हैबिट्स है। स्टेज चार, रिवॉर्ड, यही आपकी हैबिट का एंड गोल होता है। इस तरह से क्यू आपका ध्यान रिवॉर्ड की तरफ ले जाता है, क्रेविंग जो इस रिवॉर्ड से रिलेटेड आपके अंदर डिजायर पैदा करती है और रिस्पॉन्स के जरिए आप उस रिवॉर्ड को हासिल करते हैं। इसे हम एक एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। क्यू आपको फोन पर कोई नया वीडियो का नोटिफिकेशन आया, क्रेविंग आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं, रिस्पॉन्स आप फोन उठाकर वीडियो देखते हैं, रिवॉर्ड वीडियो देखने के बाद आपकी चाहत पूरी हो जाती है। आपने देखा होगा सारी बुरी आदतें आपको थोड़े समय के लिए आनंद से भर देती हैं, लेकिन धीरे धीरे यही आनंद आपके दुखों का कारण बन जाता है। हमारा कहना है कि अगर आपको कोई बुरी आदत छोड़नी है तो स्टेज एक में ही संभल जाए। इसे एक स्मोकिंग करने वाले आदमी के एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे आपके सामने कोई स्मोकिंग कर रहा है और आपका भी मन कर रहा पीने का, तो आप वहां से दूर हो जाएं। अगर क्यों मिल भी जाए तो डिजायर को खत्म कर दें। डिजायर होने भी लगे तो रिस्पॉन्स न दें, बल्कि दूसरा काम करने लग जाएं। इससे आप कभी भी उस आदत में नहीं फंसोगे। सन दो हज़ार एक में ब्रिटेन के रिसर्चर ने एक एक्सपेरिमेंट किया ताकि वे लोगों के अंदर एक बेहतर एक्सरसाइज हैबिट को डेवलप कर सकें।
उन्होंने दो सौ अड़तालीस लोगों को तीन ग्रुप में डिवाइड कर दिया। पहले ग्रुप को एक्सरसाइज करने के लिए कोई भी इंस्ट्रक्शन नहीं दिए गए। दूसरे ग्रुप को मोटिवेशन चीजें पढ़ने के लिए कहा गया था ताकि वह एक्सरसाइज के बेनिफिट के बारे में जान सकें। वहीं तीसरे ग्रुप को भी दूसरे ग्रुप की तरह ही इंस्ट्रक्शन दिए गए, लेकिन साथ में यह भी जोड़ दिया गया कि वे अपनी एक्सरसाइज रूटीन का एक रिकॉर्ड रखें। पहले और दूसरे ग्रुप में से सिर्फ पैंतीस से अड़तीस परसेंट लोगों ने ही एक्सरसाइज किया, जबकि तीसरे ग्रुप के इक्यानवे परसेंट लोगों ने एक्सरसाइज किया। हैरानी यह थी कि मोटिवेशन चीजें पढ़ने के बावजूद दूसरे ग्रुप और पहले ग्रुप के रिजल्ट में कोई खास फर्क नहीं था। ज्यादातर लोग सोचते हैं कि वे कोई चीज इसलिए नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उनके अंदर मोटिवेशन की कमी है। दरअसल उनके अंदर मोटिवेशन की कमी नहीं बल्कि क्लैरिटी की कमी होती है। बहुत सारे लोग अपनी पूरी लाइफ इसलिए बर्बाद कर देते हैं क्योंकि वह हमेशा कुछ भी करने के लिए एक सही टाइम का इंतजार करते रहते हैं। दरअसल आपको सही टाइम का इंतजार करने की नहीं बल्कि एक प्लान को फॉलो करने की जरूरत है। एग्जाम्पल के तौर पर आप इस तरह से एक प्लान बना सकते हैं, जैसे कि मेडिटेशन, मैं हर दिन सुबह आठ बजे बीस मिनट के लिए मेडिटेशन करूंगा। एक्सरसाइज, मैं कम से कम हफ्ते में तीन दिन एक घंटे के लिए जिम में एक्सरसाइज करूं। study, मैं हर दिन कम से कम एक से दो घंटे के लिए जरूर पढ़ूंगा। बुरी आदतों का कारण कैसे खोजें और उसे कैसे बदलें। जैसे किसी अच्छी आदत के रिजल्ट के बारे में सोचना उससे अट्रैक्टिव बनाते हैं, वैसे ही किसी बुरी आदत के रिजल्ट के बारे में सोचना उसे अनअट्रैक्टिव बनाते हैं। इसीलिए अपने दिनचर्या पर ध्यान दें और ऐसी आदतों को खोज निकालें जो आपका समय बर्बाद करती हैं। फिर उन आदतों के रिजल्ट्स पर विचार करें और उन्हें बदल दें। आप जिस हैबिट को छोड़ना चाहते हैं उसे अनअट्रैक्टिव बनाएं। लाइफ में कुछ चेंज लाने के लिए सबसे अच्छे सॉल्यूशन को ढूंढने में उलझना आसान है, जैसे सबसे तेजी से वजन कम करने का आइडिया, मसल्स बनाने का सबसे अच्छा प्रोग्राम, साइड बिजनेस बनाने का सबसे अच्छा ऑप्शन। हम सबसे अच्छी ऑप्शन पर इतना सारा ध्यान देते हैं कि हम कभी भी इस पर काम नहीं कर पाते। मोशन में होना और रियल में एक्शन लेने में बहुत डिफरेंस होता है। जैसे कि जब आप कुछ लिखने की सोचते हैं तो यह बस एक मोशन है। अगर आप पेन और पेपर उठाकर लिखने बैठे हैं तब असल में यह एक एक्शन होता है। लोग चाहते तो है बहुत कुछ करना, लेकिन उसके एक्शन नहीं लेते। ज्यादातर लोग कुछ करने से पहले वह लोग हर तरह की नॉलेज लेते हैं, उसके लिए study करते हैं, तरह तरह के आइडिया लेते हैं और एक परफेक्ट बनाने के लिए सोचते हैं, लेकिन वह कभी एक्शन नहीं लेते हैं।
तो एक्शन लेना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप एक्शन नहीं लेंगे कोई प्लान सक्सेस नहीं होगा। क्योंकि आपको पता ही है, आज भी जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वह एक टाइम पर बहुत छोटी थी और आज वह इतनी बड़ी ब्रांड बन गई है। तो आप भी ऐसा ना सोचे, कुछ करने से पहले छोटे छोटे स्टेप में एक्शन ले और कुछ करने की कोशिश करें। ये अपने आप परफेक्ट बनते जाएगा टाइम के साथ। उम्मीद करता हूँ यह छोटा सा प्रयास आपको आगे ले जाने में हेल्प करेगा। यदि आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं तो आप हमारी बहुत बड़ी मदद करेंगे। शुक्रिया, आपका दिन शुभ हो।